हेलो फ्रेंड्स मैं हूं नीसी सिंग और स्वागत है आप सभी का डिलिसियस किचन डायरीज में आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं पीज़ा स्वास की रेसिपी ये नियू स्टैल में बनाई गई है तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखना पीज़ा स्वास बनाने के लिए मैंने छे मीडियम साइस की टमाटर को इस तरीके से चौप कर लिया था और इसे में ग्राइन कर लूँगी एक प्याच को मैंने इस तरीके से बारिक चौप किया है और मैंने आट से दस लहसुन को इस तरीके से क्रश कर लिया है और इसके चौक के लिए मैंने 2 टेबल स्पून रिफाइन ओल लिया है आधी चमच जीरा को ले लिया है और मैंने 2 खड़ी मिर्च को चौप किया है मसालों में मैंने नमक, एक चमच धनिया का पाउडर, आधी चमच हल्दी का पाउडर और एक चमच कुटी ही लाल मिर्च को लिया है मैंने एक चमच अजवाइन का यूज किया है यह से मैं फ्लेवर के लिए यूज करूँगी तो आप इसे स्किप बिल्कुल मत करना आप एक बाल और इंगिजिंडिन्स को अच्छे से देख लो तो चलो इसके निक्स बॉसर को सुरू करते हैं पहले मैंने पैन को गर्म कर लिया और उसमें मैने आयल को आट कर दिया oil के गर्म होते ही मैंने इसमें garlic एट कर दिया है और मैं इसे एक मिनट तक low flame पे भुन लूँगी उसके बाद मैंने इसमें जीरा को एट किया है जीरा को एट करने के बाद मैं इसे चला करके मिला लूँगी हमने इसमें तेल का यूज कम किया है और अब मैं यहाँ पर चॉप्ट चीलीस को अट कर दूँगी और इसे वीवाट चला के मिक्स कर लूँगी इसमें से एक अच्छी से स्मेल आने लगी है और ये एक दूम अच्छे से भुन चुके हैं तो अब मैंने यहाँ पर प्याच को अट कर दिया है और प्याज को एड़ करने के बाद मैंने फ्लेम को मीडियम पे कर दिया था और अब मैं इसे चला करके मिला रही हूँ अब मैं इसे तीन से चार मिनिट तक भूनूंगी आप भी इसे बीच बीच में चला करके भूनते रहें जब तक ये लाल ना हो जाए आप इस पिज़ा सॉस को अपने डाइट में भी यूज कर सकते हो क्योंकि इसमें मैंने बहुत ही कम उयल यूज किया है और अब यह प्याज एकदम अच्छे से भून चुके हैं तो यहाँ पे मैंने ग्राइंट टमाटो का पेस्ट यूज कर दिया है और इसे चला करके मिला लिया है गैस को हम मेडियम टू हाई फ्लेम पे रखेंगे और लगबग एक मिनट के बाद मैंने इसमें एक कप पानी आड़ कर दिया है और अब यहाँ से हम टमाटो को पकाना सुरू करेंगे आप इसे बीच-बीच पे चलाते रहना अगर आपको वीडियो मेरी अच्छी लगती हो तो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करना अब मैं यहाँ पे उन सभी मसालो को एड़ करूँगी जो मैं आपको पहले वीडियो में बता चुकी हूँ तो मैंने केकर के सारे मसाले इसमें अड़ कर लिये है आप नमक को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अड़ कर लेना और इन सभी मसालो को डालने के बाद इसे चला करके मिला लेना गैस को अब भी मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही रखना आप प्रोसेस को बिलकुल स्टेफ बाइ स्टेफ फॉलो करना जैसे मैंने वीडियो पे बताया है यहाँ पे मैंने आधी चमच कस्मीरी वेश और आधा चमच गरम मसाल आट किया है अब मैं इसे कुछ दिर तक इसी तरीके से कंटिनिसली चला करके मिलाओंगी और अभी मैं इसे और पकाऊंगे क्योंकि अभी तक यह सौस अच्छे से त्यार नहीं हुआ है इस्ट को बैलेंस करने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ चमच सुगर आट किया है और उसके जस्ट बाद मैंने अजवाइन को आट कर दिया है उसके बाद आप इसे चला करके मिलाएं और इसे और पकने ले इसे मैंने ढख करके 5 मिनट तक पकाया है लो फ्लेम पे और उसके बाद आप इसका टेक्शर देख सकते हैं यह एकदम सही हो चुका है और अब मैं यहाँ पे फ्लेम को आफ कर दूँगी और इसे सर्फ कर लूँगी फ्लेम के वज़े से इसका कलर थोड़ा चेंज दिख रहा है तो आप इसे इग्नोर करना जब तक मैं इसे सर्फ कर रही हूँ तब दक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो पे लाइक और कॉमेंट जरूर करो और मेरे सारी प्रीवेज वीडियो को भी जरूर देखना थैंक्स पर वचिंग गाईज